नमस्ते दोस्तों मैं संदी पारिय आपका स्वागत करता हूँ अब शुरू होगा इसलामिक मत खंडन मंदन क्योंकि बाइबल आदी का पुराना आदी का हमने किया जो पाखंडादी है उनका किसी का उतर नहीं आता आगे भी होता रहेगा लेकिन अब होगा इसलामिक मत खंडन मंदन कुरान की हर आयत की बाल की खाल बिल्कुल विज्जाने के धंग से उतारी जाएगी पूछा जाएगा अगर कोई इसलामिक विद्वान जानता है तो उत्तर दे धंग से लेकिन मैं जानता हूँ कि मुझे तो कोई लगा नहीं इसलामिक चैनल पे जिसको विज्जान का पता हो बस हवाई फायर मार रहे हैं तो यूटूब पे देखता हूँ मैं भी इसलामिक चैनल को तो उनमें से एक बंदा है वो थोड़ा मुझे लोजिकल लगा उसका नाम है इंजिनियर मुहमद अली मिर्जा तो यह वीडियो उसी के लिए है वैसे तो कोई भी उत्तर दे सकता है सबकी छूट है हिंदू मुस्लिम से किसाई सब के सब विज्जानिक धंग से हवाई फाय क्या कैश्वर के जान के उपर लांचन लगा रखें आदी आदी तो विज्जानिक धंग से तो मैं चाहता हूं कि जो मुहमद अली मिर्जा है वो इन बातों का उत्तर दे या फिर कोई और भी दे सकता है कोई ऐसी समझ को नहीं है बर धंग से उत्तर दे कि यह आदमी को सु सुरा अलम्भिया आयत है 29 मी 29 क्या काफिरों ने नहीं देखा अल्ला ने क्वेश्चन किया है क्या काफिरों ने नहीं देखा कि आस्मान और जमीन दोनों मिले हुए थे पस हमने दोनों को खोल दिया और हमने पानी से हर शे को जिंदा किया तो क्या फिर भी वह इमान नहीं लाते तो इसमें क्या समच्चे है इस आयत में क्या काफिरों ने नहीं देखा अल्ला क्वेश्चन करता है कि जमीन और आस्मान मिले हुए थे क्या काफिरों नहीं देखा तो जो अल्ला को ना माने मुहम्मद को रसूल ना माने जिवरील मिकाईल को ना माने कि ये है भी या नहीं भी वो काफिर होता है सीधी बात यही है सुराल बकर में इस बात का जिकर है तो क्या काफिरों ने नहीं देखा तो हम काफिर हैं मैं तो नहीं मानते हैं इसलाम के गोरडिंग तो भाई नहीं देखा हमने जमिन आस्मान मिले हुए थे तो धर्ती पर ये बता दो कौन सा मुसलिम है चाहिए वो पैगंबर मुहम्मद हो उसने देखा तो मुझे ये बताओ कि किस ने देखा कि धर्ती आस्मान मिले हुए थे कि Allah special कहा रहा है कि काफिरों को क्या तुमने नहीं देखा जमिन आस्मान मिले हुए थे और इसमें कोई अलंकार, metaphor, similar, यादी बहीं भी नहीं है सीधा question पूछा गया है क्या तुमने नहीं देखा तो तो मुस्लिमों ने भी नहीं देखा काफिरों क्या बात है और ये बात संभवी नहीं क्योंकि कुरान में है कि जमीन और आसमान मिले हुए थे आसमान का सिस्टम बाद में देंगे अभी सिर्फ इसी क्वेस्टन का यह हम समिक्षा करेंगे कि जमीना असमान मिले वे थे अल्लान उनको खोल दिया, अलग-लग किया फिर उसकी धर्ती की मिट्टी से आदम बनाया गया फिर हववा बनी फिर उनको इबलीज ने भैका दिया धर्ती पे आ गए, फिर मनुष्य जाती चली इसलाम के कोर्डिंग तो वहाँ पे कोई था ही नहीं तो यह क्वेश्चन तो वैसे मुसलिमों से भी नहीं बनता अल्ला का क्या तुमने नहीं देखा और मुसलिम कहा दे हाँ, हमने देखा था हमने तो, काफिरों नहीं नहीं देखा कोई भी नहीं ऐसा मैंने बहुत सारे मुसलिमों से पूछा क्या तुमने देखा था वो कहते हैं नहीं देखा वो देखते भी कैसे जब कोई था ही नहीं धरती आसमान जुड़े होए थे तब ये तो ऐसी ही बात हो गई कि कोई विक्ति है उसकी साधी हुई 25 साल की उमर में और उसका 26 साल की उमर में कोई बच्चा हुआ और वो अपने बच्चे को कह रहा है क्या जब मैं 15 वर्ष का था क्या तुमने मुझे देखा नहीं तो वो बच्चा क्या जवाब देगा कि मैं कैसे देखता अब ये फोटो वोटो वाली नहीं है कि अल्ला ने किसी दिन डीवी डीवी शियार दिखा दी कि देखो धर्तिया से जुड़ी हुई थी नहीं किसी को नहीं दिखाया तो ये तो इलोजिकल क्वेस्चन है बच्चा 10 साल बाद पैदा हुआ है तो ऐसे ही इंसान धर्तियासमान अलग होने के बाद ही बना है इसलाम के ओर्डिंग तो अल्ला ये बात भी नहीं जानता था कि भाई कोई थाई नहीं तो देखे काफिर जवाब क्या देगा इसका मुस्लिम भी इन दे सकता कि उन्होंने देखा तो ये बात इलोजिकल है बिल्कुल इश्वर के जान के विरुद है कि इश्वर कुछ जानता हो और फिर भी उसके विरुद कुछ कारिया करे तो इस आयत को ढंक से समझाया जाए अगर है तो नहीं तो फिर गलत माना जाए आगे है सूरा अल-अंबिया यही है इसकी आयत है तीसमी इसकी अगली आयत है और हमने जमीन में पहाड बनाए ताकि वह उन लोगों के साथ जुकना पड़े और हमने उसमें कुशादा रास्ते बनाए ताकि वह रहा पाएं एक बिल्कुल ऐसी ही एक और आयत है सूरा नहल में पंधरवी आयत है और उसने जमीन पर पहाड रखे कि तुमें लेकर कहीं वह जुकना पड़े और नहरे वरास्ते बनाए ताकि तुम रहा पाओ यानिकी बात यह है कि अल्ला ने धरती पहाड रखे कहीं वह तुमें लेकर जुकना पड़े जैसे तकत होता है ना तकत उस पर उपर आदमी खड़ा स्टेज है वो जुग गया तो पता चल तक कैसे जुगता है अब धरती गोल है जहां पर मनुष्य है दो धरती है ये गोल है तो गोल चीज जुगती कैसे है धरती कंटिन्यू मूविंग भी है अपने एक्सिस पे भी है और 13 डिगरी पे जुगी भी हुई है और इसमें पहाड़ों का कौई लेना देना नहीं है हाँ ये इश्वरी ववस्था से है और सूरज के चारों तरफ भी चक्र लगा रही है सूरज मिगलक्सी के चारों तरफ चल रहा है धरती उसके साथ साथ में है पूरा सिष्टम ऐस कैसे है कि वह आदमियों को लेके जुक ना पड़े साथ में आदमी भी जुक जाएंगे मत गिर जाएंगे जाए स्टेज जुक जाता आदमी गिर जाता है तो अगर अगर अल्ला पहाड़ न डालता तो गोल धरती जुकती कैसे बस इतना अच्छा पर्षन है यह दो पर्षन अभी तो इतने ही है बाकी बाद में लेके आएंगे से देख रहा हूं मैं कि आपकी श्मिक्षा भी कैसी है कहीं औरों की तरह आंद विश्वास में तो नहीं है तो कोई भी उतर दे सकता है वैसे कोई बाउंडरी नहीं है कि भा स्कॉलर से पूछ के उतर दे सकता है बाकी हवाई परिंदय फायर पता नहीं क्या-क्या उन पे मानना है तो मानते रहे बाई अपनी तरह से भी कुछ बना लीजिए कोई दिक्कत नहीं है तो जी इस वीडियो को ज्यादा ज्यादा फैलाईए सब को पता चले ताकि मुस्लि लिख दीजिए समय होगा तो जुरूर बनाऊंगा नमस्ते जी ओमारिय वर्त